Hello everyone, myself Sudhir Kumar, SSC Pinnacle online platform पे आप लोगों का स्वागत है। हम लोग Quantitative Aptitude book की वीडियो सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें हमने लास्ट क्लास में ap gp के थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखे थे, फॉर्मूला देखे थे ap का, gp का यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का, एएम, जीएम और एचएम में रिलेशन देखे थे, उसके फॉर्मूला यानी अर्थमेटिक मीन क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है और हार्मोनिक मीन क्या होता है, वो सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस किए थे। चलिए अब क्वेश्चंस की आते हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे one by one. Question number one आपके स्क्रीन पे दिया गया है, देखिए क्या दिया गया है। Suppose A B C are three distinct number, यानी तीनों अलग अलग नंबर हैं और क्या हैं, तीनों डिस्टिंक्ट नेचुरल नंबर हैं। ओके, कंडीशन दिया है कि A plus B plus C equal to क्या है, ए बी सी, कंडीशन दे दिया है। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट क्या दिया गया है, ध्यान से देखो। The arithmetic mean of A B C is a natural number, arithmetic mean of A B C is a natural number. जैसे देखो तीन नंबर दिया गया है ए बी एंड सी, और कंडीशन दिया गया कि A plus B plus C क्या होना चाहिए, वो ए बी सी के इक्वल होना चाहिए, यही कहा गया है। और ये तीनों के तीनों नेचुरल नंबर होने चाहिए। नेचुरल नंबर का मतलब क्या होता है, नेचुरल नंबर स्टार्ट कहां से होता है, वन से, यानी one two three four five six कुछ भी हो सकता है नेचुरल नंबर में। आगे बढ़ते हैं, दूसरी बात देखो ध्यान से। दूसरी बात क्या है, तीनों डिस्टिंक्ट होना चाहिए, यानी तीनों अलग अलग होने चाहिए, तीनों इक्वल नहीं होने चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट हमारे पास दिया गया है, पहला स्टेटमेंट दिया गया है कि अर्थमेटिक मीन तीनों का क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर होना चाहिए। ये स्टेटमेंट सही है कि गलत, तो ध्यान से देखो। तीन नंबर का एएम, एएम निकालना जानते हो अर्थमेटिक मीन, वो क्या होता है, A plus B plus C, कितने नंबर, तीन बाई थ्री। अब देखो ध्यान से, आपके माइंड में आ रहा होगा सर ए बी सी की क्या वैल्यू ले ले ताकि ये इक्वेशन सेटिस्फाइड हो। तो अगर मैं दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो लूं तो कितना हो गया, दो दो चार दो छह, यहां पे दो सेटिस्फाइड नहीं करेगा। वैसे भी दो ले नहीं सकते हो, क्यों नहीं ले सकते, ओहो ये क्या हो गया, वैसे भी आप दो नहीं ले सकते, दो क्यों नहीं ले सकते हो, उसके पीछे का रीजन है, उसके पीछे का रीजन है कि तीनों क्या है, अलग अलग है ना, तीनों क्या है, अलग अलग है। तो हम वन टू थ्री लेकर के चेक करें क्या ये सेटिस्फाइड हो रहा है। देखो ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू और सी की वैल्यू थ्री लूं, देखो ध्यान से one plus two plus three कितना हो गया इधर, तीन दो पांच और एक छह। यहां पे देखो one into two into three, यहां नहीं भी यहां पे सिक्स और यहां पे सिक्स इक्वेट आ गया बराबर, यानी ए बी सी की यही वैल्यू पे ये सेटिस्फाइड करेगा। अब ए एम अर्थमेटिक मीन होता क्या है, A plus B plus C by two three, A कितना है वन प्लस बी कितना है टू प्लस सी कितना है थ्री डिवाइडेड बाई थ्री। देखो ध्यान से, तीन दो पांच एक छह, six divided by three two, क्या टू नेचुरल नंबर होता है, हाँ। तो अर्थमेटिक मीन भी इसका क्या हुआ, नेचुरल नंबर, यानी पहला स्टेटमेंट क्या है, राइट, पहला स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है।
पहला स्टेटमेंट ट्रू है। अब सेकेंड स्टेटमेंट की बारी आती है। सेकेंड स्टेटमेंट देखो, पहला स्टेटमेंट तो हमारा हो गया, सेकेंड स्टेटमेंट देखो, the harmonic mean of A B C lie between one and two, यानी हार्मोनिक मीन तीनों का लाई करना चाहिए किसमें, वन एंड टू के बीच में लाई करना चाहिए। देखो ध्यान से, सेकेंड पार्ट, अगर तीन नंबर ए बी सी तीन नंबर हैं तो इसका हार्मोनिक मीन, हार्मोनिक मीन मैंने बताया था क्या होता है, three divided by one by A plus one by B plus one by C, बता चुका हूं आपको। तो आप आ जाओ, three divided by one by A, A कितना है वन, यानी one by one plus one by two plus one by three. अब आ जाओ ध्यान से देखो, थ्री डिवाइडेड बाई एलसीएम लूंगा तो कितना हो गया सिक्स, ये क्या हो गया six plus three plus two, six ऊपर चला जाएगा यानी थ्री इंटू सिक्स अपॉन नीचे छः तीन नौ दो ग्यारह, यानी कितना हो गया अठारह बाई ग्यारह, यानी ग्यारह से डिवाइड करोगे ग्यारह वन जाए इलेवन वन जाए इलेवन बचा सत्तर, ग्यारह छह के छाछठ, यानी वन पॉइंट सिक्स आया। इसका जो हार्मोनिक मीन आया एच एम आया, एच एम जो आया वन पॉइंट सिक्स। अब बताओ ये वन पॉइंट सिक्स वन और दो के बीच में ही लाई कर रहा है ना, यानी वन और दो के बीच में ही आएगा, यानी स्टेटमेंट टू भी जो है, स्टेटमेंट टू जो था ये, ये भी करेक्ट है, तो दोनों करेक्ट हो गए। तो कौन सा question, both one and two दोनों के दोनों करेक्ट हैं। क्वेश्चन क्या कहा गया था, consider the following equation, which of the following statement is are correct. कौन सा, दोनों के दोनों करेक्ट हैं, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो गया। ये देखो यूपीएससी एग्जाम में पूछा हुआ सीएपीएफ का क्वेश्चन लेटेस्ट सिक्स एट दो हजार तेईस को पूछा हुआ क्वेश्चन था, आसानी से हमने कर लिया, यानी यहां से लेकर के यहां तक हमने स्टेप किया और आसानी से बन गया। लेकिन कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी है तो, क्योंकि मैंने सारी जो ये कॉन्सेप्ट थे मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था किसमें, अपने थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसके पिछले वाले क्लास में। चलिए move to the next. Next देखो ध्यान से, हमारे पास दिया गया है three plus three A square plus three का क्यूब प्लस सो ऑन थ्री पे पावर एट। ये मेरे को देख के पता चल रहा है ये कौन सी सीरीज है, GP सीरीज। क्यों? क्योंकि यहां से यहां जाने में तीन का मल्टीप्लाई, यहां से यहां पहुंचने में तीन का मल्टीप्लाई, GP सीरीज हो गया। ये कौन सी सीरीज है, GP सीरीज है। GP सीरीज में हम सम का फॉर्मूला जानते हो, एस एन क्या जानते हो, एस एन। अब ये डिपेंड करेगा कॉमन रेशियो पे। देखो फर्स्ट टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म है three, common ratio, common ratio हर एक में मल्टीप्लाई कितने का हो रहा है, थ्री का, यानी ये भी थ्री। कॉमन रेशियो मॉडुलस में कॉमन रेशियो कितना है, वन से बड़ा है ना, तीन वन से बड़ा है, तो फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करोगे, ए आर पे power n minus one upon r minus one. अब अप्लाई कर लेते हैं, देखो अप्लाई करते हैं, अप्लाई करोगे तो क्या होगा, देखो ध्यान से, ए फर्स्ट टर्म है थ्री, कॉमन रेशियो कितना है थ्री, तो थ्री पे पावर।
कहाँ तक गया है, एन कैसे डिफाइन करोगे, देखो ध्यान से, एन वन टू थ्री फोर, देखो वन है, टू पे पावर टू थ्री है तो थ्री पे पावर एट यानी एन एट है, तो एन थ्री पे power eight minus one upon ये कितना हो गया एट माइनस वन। चलो अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखोगे तो थ्री इंटू थ्री पे power eight minus one upon नीचे कितना हो गया सेवन, ये हो गया, इसके अलावा तो कुछ है नहीं। अच्छा सॉरी, यहाँ पे एट नहीं होगा, यहाँ पे मिस्टेक कर रहा हूँ, आर माइनस वन होता है ना फॉर्मूला, तो R radius, R sorry common ratio R होता है, आर कितना है थ्री, थ्री माइनस वन यानी थ्री माइनस वन यानी कि टू हो गया। चलो ध्यान से देखोगे तो थ्री बाई, यहाँ पे देखो ध्यान से, three by two into three पे पावर एट कैसे निकालोगे, थ्री पे पावर एट कैसे निकालोगे, देखो ध्यान से, थ्री पे पावर फोर कितना होता है एट्टी वन, थ्री पे पावर फाइव कितना होता है टू फोर्टी थ्री, थ्री पे पावर सिक्स कितना होता है मल्टीप्लाई करोगे सेवन टू नाइन, थ्री पे पावर सेवन कितना होगा, तीन से और मल्टीप्लाई करोगे तो नतली सत्ताईस, तीन दूनी छः दो आठ, सतली के इक्कीस, देखो नतली सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, रुको रुको यहाँ पे तीन से इसमें मल्टीप्लाई करो ना, ओहो ये क्या हो रहा है, देखो ध्यान से, थ्री पे पावर एट कितना होगा यही बताना है, थ्री पे पावर एट, तो इसमें एक और तीन का मल्टीप्लाई कर लो तो इक्कीस सौ सत्तासी में तीन का मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा, देखो ध्यान से, सतली के इक्कीस, अतली के चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, इक्कीस तिया तिरसठ, तिरसठ और दो पैंसठ, यानी सिक्स फाइव सिक्स वन, यानी याद रख लेना सिक्स फाइव सिक्स वन होता है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा सिक्स फाइव सिक्स वन, देखो यहां पे लिखने जा रहा हूं, हमारा आ गया आर माइनस वन, आर कितना है तीन, तीन माइनस वन टू, यानी ये हो गया हमारे पास A divided by R minus one upon R minus one. तो ए कितना था थ्री डिवाइडेड बाई थ्री पे power eight minus one upon two, देखो ध्यान से, तो थ्री पे पावर एट कितना है हमारे पास, ठीक है six five six one, six five six one minus one. अब देखो ध्यान से ये कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से थ्री बाई टू इंटू ये कितना हो गया सिक्स फाइव सिक्स जीरो, दो से काटोगे दो से तीन, दो दूनी चार, दो आठे सोलह, इतना। अब मल्टीप्लाई कर लो तीन से, जीरो अतली के चौबीस, लास्ट में फोर जीरो आना चाहिए, लास्ट में फोर जीरो एक ही ऑप्शन है, हम पूरा सोल्व नहीं करते हैं, यूनिट डिजिट से काम कर लेंगे, जीरो अतली के चौबीस, वैसे भी बत्तीस तिया छियानवे, छियानवे और दो अंठानवे हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई भी कर लोगे तो यही आंसर आएगा। चलो तो इस तरह से हमने क्या किया, यहां से यहां तक एक पार्ट किया।
और उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट यहाँ से यहाँ तक था और हम क्वेश्चन तक बना लिए। ये इंपॉर्टेंट है, ये डाटा तो मैं कई बार बोल चुका हूं कि ये चीजें आप याद रख लो तो बहुत काम आने वाला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, देखो ये सीजीएल के लेटेस्ट पेपर में आया हुआ क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारे पास, समझना बात को। देखो अगर मैं कुछ चीजें आपसे बोलूं, यहां पे देखो ध्यान से, two plus two plus two plus two plus two, मैं बोलूं ऐड करने के लिए, डायरेक्टली ऐड कैसे करोगे, टू इंटू कितनी बार है, एक दो तीन चार पांच, तो टू इंटू फाइव। अगर यहीं अप टू एन तक रहता तो टू इंटू एक दो तीन चार पांच की नहीं एन तक, तो एन यानी टू एन हो जाता। तो वैसे ही देखो ध्यान से, यहाँ पे वन वाले को एक साथ लिखो, यानी देखो ध्यान से यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, तो इसको एक साथ लिखो। जैसे देखो ऐसे है ना, one minus one by N है, plus one minus two by N है, यही है, plus one minus three by N है, अप टू कहां तक गया है, अप टू एन टर्म तक गया है, एन टर्म तक गया है, राइट। अब देखो ध्यान से इसको कैसे सोल्व करोगे, तो सोल्व करने का मेथड पहले देखो वन यहाँ पे है, वन यहाँ पे है, ऐड करना है, फिर वन यहाँ पे, तो अप टू एन तक वन है, कॉमन वन रिपीट हो रहा है, कितने तक, one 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 N तक है, यानी वन इंटू एन माइनस, अब देखो यहाँ पे वन बाई एन, यहाँ पे माइनस टू बाई एन, यहाँ पे one minus three by N, one by N common कर लो, वन बाई एन कॉमन कर लोगे तो क्या हो जाएगा, वो भी निगेटिव का, तो वन यहाँ पे बचा वन, यहाँ पे बचा टू, यहाँ पे बचा थ्री, अप टू कहाँ तक, एन टर्म तक। और आपको मैंने एक फॉर्मूला बताया था कि one plus two plus three plus up to अगर एन तक टर्म तक हमें ऐड करना है तो इसका फॉर्मूला होता है सम का, ये होता है n into N plus one by two. दूसरा फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, ऑलरेडी सिंप्लीफिकेशन में करा चुका हूं, one square plus two square plus three square up to N square तक रहे तो सम का इसका फॉर्मूला होता है n into N plus one into two N plus one divided by six. और एक और फॉर्मूला होता है, अगर one cube plus two cube plus three cube up to N cube रहे, इसको अगर हमें ऐड करना है सम का फॉर्मूला, तो वो होता है n into N plus one by two और इसका होल स्क्वायर, राइट। ये तीनों के तीनों फॉर्मूले आप जानते हो, ऑलरेडी मैंने सिंप्लीफिकेशन में भी ऑलरेडी पहले ही डिस्कस किया हूं। अब यहां पे आ जाओ, देखो ध्यान से, वन इंटू एन मल्टीप्लाई करोगे एन हो गया, माइनस वन बाई एन, इसका फॉर्मूला लिखोगे तो क्या होगा, N into n plus one by कितना? टू। चलो अब देखो ध्यान से, मल्टीप्लाई करोगे तो n से n कैंसिल हो गया, n माइनस, अब अलग अलग कर लें, n माइनस, ये देखो ध्यान से, इसको करूंगा तो n बाई टू, चलो ऐसे ही रहने दो। अब कुछ करें क्या हम लोग, देखो रुक जाओ थोड़ा सा मैं देख लेता हूं, रुक जाइएगा। चलो n रहने दो, मल्टीप्लाई करेंगे, देखो ध्यान से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो मेरा कैंसिल हो ही जा रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो ध्यान से कैंसिल हो ही गया n से n। अब देखो n माइनस, यहाँ पे क्या बचा, n plus one by two. अब एलसीएम लोगे तो एलसीएम हो गया कितना, टू, तो ये कितना हो जाएगा टू एन, टू एन हो गया, और यहाँ पे माइनस है ना ऑलरेडी, तो माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एन माइनस वन। अब देखो ध्यान से क्या हो गया, टू एन में से एन जाएगा, n, n minus one by two आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। देखो n minus one by two final answer कौन सा है, option number D correct answer है। आसानी से हमने कर लिया ना क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था किसमें, सी यू ई टी यू जी के पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन था। हमने क्वेश्चन को आसानी से बना लिया। कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग हो तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो ध्यान से क्वेश्चन को बनाने का तरीका देखो ध्यान से। एक तो तरीका क्या है, देखो अगर मैं थोड़ा सा यहां पे निकालूं वन प्लस, अच्छा क्वेश्चन है, देखो ध्यान से समझना, बड़ा मजेदार क्वेश्चन है, हम सोल्व करेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, समझने की बात वाली है, समझने वाला बात है। देखो ध्यान से, one plus five plus six plus ten plus eleven plus fifteen plus sixteen plus twenty plus up to कहां तक जाना है, अप टू दो सौ टर्म तक, दो सौ टर्म तक। अब देखो आपके माइंड में चल रहा होगा सर, आपके माइंड में चल रहा होगा क्या ये ap सीरीज है या gp सीरीज है, कैसे सोचोगे? तो ध्यान से देखोगे, यहाँ पे प्लस फोर का एडिशन, यहाँ पे प्लस वन का एडिशन, यहाँ पे प्लस फोर का एडिशन अलग अलग हो रहा है, तो ap सीरीज तो है नहीं, ap सीरीज तो है नहीं, ap सीरीज तो नहीं है। लेकिन लेकिन थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो आप बना लोगे इस क्वेश्चन को। कैसे, ध्यान से देखो, इन दोनों को ऐड करो, देखो इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो रहा है, पांच और एक छह, इन दोनों को ऐड करोगे कितना हो गया सोलह, यानी दो दो को हम ऐड कर रहे हैं, इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो गया छब्बीस, इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो गया छत्तीस। अब ये देखो ये अब क्या जा रहा है, ap सीरीज हो रहा है, कैसे, प्लस टेन का एडिशन, यहां से यहां तक प्लस टेन का एडिशन, यहां से यहां तक प्लस टेन का एडिशन। अब ये ap सीरीज हो गया, अब ये ap सीरीज हो गया कि नहीं हो गया? हो गया। देखो तो एग्जामिनर चालाकी से आपको थोड़ा सा चेंजेस दे दिया था, सीएचएसएल का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो ध्यान से, टोटल था 200 टर्म, तो दो दो का पेयर बना हुआ है, दो दो का पेयर बन के हमने ऐड किया ना, दो को ऐड किया है, दो का पेयर ऐड किया है, दो का पेयर ऐड किया है, तो टोटल 200 थे, तो दो दो के पेयर में किया तो 100 ही टर्म रह जाएंगे। अब दो दो के पेयर में तो दो से डिवाइड कर लो, दो सौ बाई टू यानी 100 टर्म रह गए। अब एक्चुअल में ये क्वेश्चन दिया गया है। अब ये बताओ ap की सीरीज की आप सम जानते हो निकालना, एस एन का फॉर्मूला कौन सा, n by two into two A plus n minus one into D. ध्यान से देखो, अब मैं यहां पे लिखने जा रहा हूं एस एन, ये क्या होगा, सम ऐड करना है ना, देखो ध्यान से, एन बाई टू, एन कितना है, नंबर ऑफ टर्म 100, तो यानी 100 by two into two A, two into A, A कितना होता है, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है क्या यहाँ पे 6 प्लस एन माइनस वन यानी 100 माइनस वन यानी 99 इंटू डी, कॉमन डिफरेंस कितने का चल रहा है, देखो 10 का, यानी कॉमन डिफरेंस 10 हो गया। बस इसी को सोल्व करना था। ये करोगे तो कितना हो गया 50, यहां पे ऐड करोगे तो छह इंटू टू बारह प्लस नौ सौ नब्बे। अब देखो कौन सा आंसर होगा, 50 इंटू ये कितना रहा, मल्टीप्लाई ऐड करोगे तो दो नौ एक दस और ये नौ एक दस ये हो गया। अब माइंड में आ रहा होगा सर इसको सोल्व करना पड़ेगा हमें क्या, नहीं देखो सोल्व करना नहीं है, हम एक काम ऐसे करते हैं, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड कर दो, इससे क्या हो जाएगा पचास इंटू टू सौ हो गया, इंटू ये दो से इसको काट लो तो दो पांच ये दस जीरो एक, यानी कितना हो गया, मल्टीप्लाई करोगे तो five zero one double zero आपका आंसर हो गया। ये तरीका हमने यूज किया, कैसे, मेरे को दिख रहा था 50 है ना, 100 बनाना है तो दो से ऊपर दो से नीचे मल्टीप्लाई कर दो, दो से इसको काट लिया तो 501 और 50 इंटू टू सौ, मल्टीप्लाई करना आसान हो गया। यानी एक पार्ट इधर से यहां से यहां तक था, दूसरा पार्ट क्या है यहां से यहां तक, और हमारा आंसर पहुंच चुके हैं। कौन सा आंसर है, option number C correct answer हो गया, राइट आंसर। अच्छा क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा था। चलिए move to the next. Next देखो, फिर एग्जामिनर ने बोला what is the value of इतना अप टू कहां तक जाना है, 100 टर्म तक जाना है। देखो क्या दिया गया है, 1 minus two okay plus three minus four plus five minus six plus so on up to कहां तक जाना है, two hundred, two hundred, sorry hundred, up to कहां तक जाना है, 100 टर्म तक जाना है।
अब देखो एक चीज समझ में आ रहा है मेरे को, तो ये देख के पता ही नहीं चल रहा है कि कौन सी सीरीज है, ना तो ये ap सीरीज है ना ही gp सीरीज है। लेकिन एक चीज देखो, इन दोनों को एक साथ ऐड करोगे तो माइनस वन, इन दोनों को एक साथ ऐड करोगे तो माइनस वन, इन दोनों को एक साथ ऐड करोगे तो माइनस वन, दो दो का पेयर लिए हैं तो हंड्रेड टर्म था तो कितना हो जाएगा, आधा इसका फिफ्टी टर्म तक। अब एक चीज मैंने अभी बताया था ना, ऐसे देखो six plus six plus six plus up to N तक ऐड करना है तो कितना क्या रिपीट हो रहा है, छह, कहां तक, एक दो तीन चार अप टू एन, तो यानी सिक्स एन हो जाएगा ऐड करोगे तो। तो वैसे ही देखो minus one minus one minus one minus one कितना टर्म तक, एक दो तीन से पचास टर्म तक, यानी माइनस इंटू वन इंटू पचास, यानी कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टी, यही होता है। देखो आसानी से हमने कर लिए क्वेश्चन को, कौन सा आंसर हो जाएगा माइनस फिफ्टी। आपको ये नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे कर लो, देखो two plus two plus two plus two plus two plus two, मेरे को ऐड करना है तो डायरेक्टली ऐड कैसे करोगे, टू इंटू कितना, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बारह यानी सिक्स, यानी कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी मैं कई बार डिस्कस कर चुका हूं, इसी चीज का हमने एक्चुअल क्वेश्चन में अप्लाई किया है और ये भी क्वेश्चन देखो आपके लेटेस्ट पेपर में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट एसबीआई क्लर्क में पूछा गया क्वेश्चन, देखो ध्यान से कैसे। अब ये बताओ, ये तो क्वेश्चन आसान हो जाएगा, कैसे, देखो ध्यान से, two minus two okay plus two minus two okay up to कहां तक जा रहा है, वन जीरो वन टर्म तक, और हमें इसका सॉल्यूशन चाहिए। देखो बहुत सारे लोग डर जाते हैं, मैं बैंक एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, डरने की जरूरत नहीं ना, तो ये कोई सीरीज का पैटर्न चला, लेकिन जैसे ही हम दो को जोड़ रहे हैं, इन दोनों को जीरो प्लस इन दोनों को जीरो प्लस सो ऑन, दो दो का पेयर तक जोड़ रहे हैं, दो दो का पेयर, तो हंड्रेड टर्म तक क्या होगा, हंड्रेड टर्म यानी हंड्रेड को दो दो का पेयर हंड्रेड वाला तक कहां तक होगा, पचास तक, समझो दो दो तक पचास तक तो क्या हो जाएगा जीरो, हंड्रेड टर्म तक क्या होगा, जैसे देखो एक पेयर बना दो पेयर बना तो हंड्रेड तक पचास पेयर बनेगा, उसका टर्म तो जीरो, लेकिन अभी भी एक एक हंड्रेड टर्म तक तो जीरो हो गया, लेकिन अभी भी एक टर्म बचा हुआ है पहला टर्म, और पहला टर्म है क्या, एक सौ इक्यावन टर्म। देखो दो के बाद जीरो, फिर नेक्स्ट आ रहा है थर्ड पे ये, फिर नेक्स्ट आएगा, तो एक टर्म स्टार्टिंग कहां से हो रहा है, टू से, तो एक सौ इक्यावन टर्म यानी सौ टर्म तो, तो जीरो हो गया, एक टर्म दो बचा एक्स्ट्रा अभी भी, तो ऐड करोगे तो यहां से यहां तक तो जीरो हो गया और एक दो एक्स्ट्रा बचा हुआ है, यानी आंसर कितना हो जाएगा टू। देखो अरे खुद सोचो, यहां से यहां जीरो, यहां से यहां जीरो, हंड्रेड तक दो दो के पेयर में पचास तक तो जीरो, यानी पचास तक जाओगे पचास पेयर यानी हंड्रेड टर्म तक तो जीरो हो जाएगा, एक टर्म और बचेगा, एक टर्म स्टार्टिंग कहां से हो रहा है दो से, यानी दो, बन गया? आसानी से क्वेश्चन ये पूछा गया है। देखो एसबीआई क्लर्क के प्रीमियम पेपर में पूछा हुआ है। तो क्वेश्चंस का एप्लीकेशन अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्वेश्चन का लैंग्वेज कितना भी घुमा दे या किसी भी एग्जाम में पूछ दे। चलिए move to the next. Next में देखो ध्यान से, when a number when a number is divisible by seven, सात से डिवाइड होने पे gives three as a remainder, सात से डिवाइड करोगे उसको तो तीन रिमाइंडर बचना चाहिए। Find the total possible number of such type lying between 11 and 100, यानी 11 और 100 के बीच में जितने भी नंबर ऐसे आए जो सात से डिवाइड हो होने पे तीन रिमाइंडर दें, तो वो टोटल पॉसिबल नंबर बताना है, यानी नंबर बताना है। तो ध्यान से देखोगे, यूके पीसीएस सी सेट के पेपर में पूछा गया, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ध्यान से, पहला नंबर सात दूनी, देखो ध्यान से, सात दूनी चौदह, सात का मल्टीपल चाहिए ना तो ग्यारह के नेक्स्ट नंबर चौदह, सात दूनी चौदह, लेकिन चौदह पे तो रिमाइंडर जीरो आ जाएगा, यानी चौदह और तीन रिमाइंडर क्या होता है, देखो ध्यान से, रिमाइंडर जो होता है एक्स्ट्रा टर्म होता है, एक्स्ट्रा पोर्शन होता है। तो देखो ध्यान से, सबसे पहले सात का टेबल पढ़ो, सात तो इसके बीच आएगा नहीं, सात दूनी चौदह, चौदह तो आएगा लेकिन चौदह तो सात से कंप्लीटली डिवाइड होगा, तो तीन उसमें ऐड कर दो, चौदह और तीन कितना हो गया सत्रह, यानी देखो सत्रह को सात से डिवाइड करोगे तो सात दूनी चौदह, रिमाइंडर तीन बचेगा। अब देखो ध्यान से, ये ग्यारह के आगे है, ग्यारह से नेक्स्ट नंबर है। अब आगे बढ़ो, अब इतना जरूरत नहीं है, एक बार अगर सत्रह आ गया जो रिमाइंडर तीन बच रहा है तो डिजिबल है सात से, यानी सात सात ऐड करते जाओ, सात ऐड करोगे सत्रह और सात चौबीस, देखो चौबीस को भी सात से डिवाइड करके देखो रिमाइंडर आएगा। फिर नेक्स्ट देखो इसमें सात ऐड किया, फिर नेक्स्ट इसमें सात ऐड करो तो चौबीस सात इकतीस, फिर इसमें नेक्स्ट सात ऐड करो यानी कितना हो जाएगा थर्टी एट। देखो सभी को सात से डिवाइड करो, सात पांच पैंतीस, रिमाइंडर थ्री आ रहा है। तो सो डॉट कहां तक इस हंड्रेड में कितना नंबर होना चाहिए, अब देखो ध्यान से हंड्रेड में कितना नंबर होना चाहिए। अब एक चीज और देखो ध्यान से, समझना बात को, समझना मैं क्या बोल रहा हूं, कहां तक जाना चाहिए हमें, हंड्रेड के बीच में चाहिए, ग्यारह से ग्यारह से स्टार्टिंग होना चाहिए, ग्यारह से स्टार्ट होना चाहिए और हंड्रेड ग्यारह से आगे और हंड्रेड से पीछे। अब ये हमें पता कैसे चलेगा कि कितना लास्ट वाला टर्म कितना है, लास्ट वाला टर्म कितना है। तो देखो ध्यान से, वो निकालने का एक तरीका है कैसे, आप जानते हो चौदह साते होता है अंठानवे, तो तो पूरा कट जाएगा। चौदह, देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं चौदह इंटू सात तो होता है अंठानवे, ये तो पूरा ही पूरा सात से कट रहा है, तो इसमें तीन जोड़ दो यानी कितना हो गया एक सौ एक। यानी अगर एक सौ एक ऐसा नंबर है, देखो चौदह सात अंठानवे, तीन एक्स्ट्रा बनेगा, तो इससे सात कम कर लो, इससे सात कम करोगे तो कितना हो जाएगा चौरानवे होगा। यानी चौरानवे क्यों, क्योंकि एक सौ एक तो सौ से ज्यादा ऊपर चला जाएगा ना, हमें तो चाहिए एक सौ से कम वाला, यानी कितना हो गया चौरानवे। और वैसे भी चेक कर लो, चौरानवे को सात से डिवाइड करो, देखो सात इकाई सात चौबीस बचा सतली के इक्कीस, रुको सात इकाई सात चौबीस, सतली के 21, यानी तीन रिमाइंडर बच गया आएगा डिवाइड करने पे, यानी हमारा ये बन गया। अब ये देखो, ये हर एक में साथ साथ ऐड हो रहा है, यानी ap सीरीज है, ap सीरीज है। ap सीरीज में नंबर ऑफ टर्म निकालने का formula last minus first upon common difference plus one. Number of term निकालो, लास्ट कितना है 94, ये है लास्ट, फर्स्ट कितना है 17 upon common difference, common difference कितने का चल रहा है गैप सात सात का प्लस वन, यानी एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो ध्यान से, सात सात चौदह होगा, आठ में से एक जाएगा seventy seven upon seven plus one, यानी ये ग्यारह बार में कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह प्लस वन यानी ट्वेल्व, यानी टोटल ऐसे कितने टर्म होंगे ट्वेल्व। आ गया हमारा आंसर। आई होप ये समझ में भी आ गया होगा, और ये कैसे निकालते हैं मैंने ये भी समझाया है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, if the arithmetic mean, arithmetic mean and geometric mean GM of two observation is 10 and 5, okay respectively, then sum of a square of the observation is. ध्यान से देखो, दो ऑब्जर्वेशन यानी दो नंबर मान लूं ए और बी, इसका ए एम, ए एम क्या होगा आप जानते हो, A plus B by two, और वो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग ए एम दिया गया है कितना 10, तो बताओ ए प्लस बी कितना हो गया, ए प्लस बी हो गया 20, इक्वेशन फर्स्ट। हमने दो ऑब्जर्वेशन कौन सा माना है, ए और बी। आगे जीएम की बात करें, ज्योमेट्रिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन दिया गया है 5, जीएम क्या होगा दो नंबर का, अगर ए बी रहे तो square root under root A B, याद करो मैंने जीएम बताया था, दो नंबर है तो स्क्वायर रूट होता है, इज इक्वल टू वो कितना दिया गया क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 5। तो अब बताओ यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, स्क्वायर कर लो तो ए बी क्या हो जाएगा, 5 का स्क्वायर 25, ये रहा हमारे पास सेकेंड। लेकिन हमें ये नहीं पूछा गया है, हमें क्या कहा गया, find the sum of a square of the observation. पहले इस ऑब्जर्वेशन ए और बी था, इसका square A square B square और इसका सम चाहिए हमें, ये चाहिए, हमें ये चाहिए। अब इसका फॉर्मूला एक चीज मैं बता देता हूँ, देखो ध्यान से, A square plus B square algebra में फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. Algebra में फॉर्मूला आप जानते हो, बेसिक फॉर्मूला है। अब वो इसी का यूज करते हैं, ये निकालना है, यानी ये क्या होगा, ए प्लस बी का whole square minus two A B. अब ए प्लस बी कितना है यहाँ पे देखो ध्यान से 20, तो 20 का स्क्वायर यानी 400 minus two into A B, A B कितना है 25, यानी कितना हो गया 400 माइनस कितना 50, यानी कितना हो जाएगा 350। आपका राइट आंसर हो जाएगा। और वो कौन सा होगा, A square minus B square जो पूछा गया है। देखो तो यानी हमने आसानी से क्वेश्चन कर लिया ना, 350 कौन सा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी है तो चाहे वो किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, कुछ भी पूछे, हम आसानी से कर लेते हैं क्वेश्चन। चलिए move to the next. Next देखो ध्यान से, what is the sum of, what is the sum of first 12 multiple of 4। First 12 multiple of 4, multiple of 4 का मतलब 4, उसके बाद नेक्स्ट 8, नेक्स्ट उसके बाद 12, 4 का मल्टीपल पढ़ा पढ़ने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट क्या हमें सम चाहिए ना, फर्स्ट 12, 12 में जाओगे तो 12 इंटू 4 लास्ट कितना आना चाहिए, 48। अब देखो ध्यान से, हमें सम चाहिए यानी 4 plus 8 plus 12 plus so on, last में जाना चाहिए 48, इसका हमें सम चाहिए। तो आप जानते हो सम क्या होता है, सम। अब क्योंकि फर्स्ट टर्म पता है, लास्ट टर्म पता है, और ये देखो हर एक में प्लस फोर का एडिशन चल रहा है ना, तो ये ap सीरीज है। ap सीरीज में देखो ध्यान से, ap सीरीज में अगर मैं बात करूं तो सम का दो फॉर्मूला मैंने बताया था, एस एन का दो फॉर्मूला, एक n by two into two A plus N minus one into D. दूसरा मैंने फॉर्मूला बताया था कि अगर फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म पता हो तो n by two into A plus L. ये कब अप्लाई करोगे, ए होता है फर्स्ट टर्म और एल क्या होता है लास्ट टर्म। अगर ये पता है फर्स्ट और लास्ट तो हम सेकेंड वाला अप्लाई करते हैं, तो सेकेंड वाला अप्लाई करके देखते हैं। तो सम का फॉर्मूला क्या होगा, सम का n by two into A plus L. Add करके देखो एन बाई टू, एन कितना है, नंबर ऑफ टर्म कितना है, फर्स्ट 12 यानी 12, 12 बाई टू, ए फर्स्ट टर्म कितना है, देखो फर्स्ट टर्म है 4, लास्ट टर्म कितना है 48। अब ऐड करोगे तो यहां पे हो गया 6, यानी 6 इंटू अड़तालीस और चार बावन। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 50 इंटू से 300 प्लस 12 यानी 312 आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा देख लो। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपको। वैसे भी यूनिट डिजिट पे काम कर लेते, छह इंटू टू बारह यानी टू, यूनिट डिजिट छह है, यूनिट डिजिट टू है, यूनिट डिजिट फोर है और यूनिट डिजिट एट है। एक ही ऑप्शन था जिसका यूनिट डिजिट टू था, तो यही बाकी सारे क्या हो जाएंगे, गलत। तो कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी है ना, तो कोई भी क्वेश्चन आप आसानी से कर लोगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी। चलिए move to the next. Next में देखो ध्यान से क्वेश्चन नंबर 10, सीक्वेंस क्या दिया गया, चार आठ सोलह बत्तीस सो ऑन कहां तक, पांच सौ सो ऑन कहां तक जा रहा है, 512 तक। अब देखो ध्यान से, ये कौन सी सीरीज है, कैसे पहचानोगे, GP सीरीज है, मल्टीप्लाई हो रहा है दो का हर जगह।
तो GP सीरीज हो गया, GP सीरीज, GP सीरीज में नंबर ऑफ टर्म निकालना है, नंबर ऑफ टर्म यानी टीएन निकालना है, तो वो क्या होता है ए, क्योंकि देखो ध्यान से वो डिपेंड करता है कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो हर एक में क्या मल्टीप्लाई और दो, तो यानी दो आ गया। फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कौन सा होता है, ये वाला, यानी ए की वैल्यू फोर है, तो टीएन जो होता है एन एन नंबर निकालने के लिए ए, क्योंकि आर जो है वन से बड़ा है ना, तो फॉर्मूला क्या लगाओगे, आर पे पावर एन माइनस वन, यही जानते हो। तो ध्यान से देखो ए कितना है हमारे पास, फर्स्ट टर्म है, तो फर्स्ट टर्म ये है four into R common ratio यानी टू, हर एक में मल्टीप्लाई कितने का हो रहा है टू का, तो टू पे पावर एन, एन कैसे निकालोगे, रुको ध्यान से, एन कैसे निकालोगे, यही एन तो निकालना है माइनस वन, और T N total last term तक कहां तक गया हुआ है, टी एन पांच सौ बारह यानी फाइव वन टू। ध्यान से देखोगे चार से काटोगे इसको तो चार एक ही चार, देखो फोर वन जा फोर, रुको ये क्या हो रहा है, ए की value, find the number of term in the sequence GP A N A R पे पावर एन माइनस वन, ठीक है चार हो गया, ठीक है चार से काटने जा रहा हूं तो फोर वन जा फोर, बचा ग्यारह, चार दूनी आठ, चार वाठे बत्तीस, यानी वन ट्वेंटी एट, ठीक है one twenty eight is equal to two पे पावर एन माइनस वन। अब देखो ध्यान से, मैं कलर चेंज कर लेता हूं इसको, आप जानते हो टू पे पावर सिक्स कितना होता है थर्टी, रुको सिक्सटी फोर, टू पे पावर फाइव कितना होता है थर्टी टू, उसी तरह से टू पे पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट, टू पे पावर नाइन कितना होता है टू फिफ्टी सिक्स, टू पे पावर टेन कितना होता है वन जीरो टू फोर, टू पे पावर इलेवन कितना होता है टू जीरो फोर एट, और टू पे पावर ट्वेल्व कितना होता है फोर जीरो नाइन सिक्स। इतना तक तो मैंने बोला था ना याद कर लेना है आपको। तो देखो ध्यान से, जरूरत पड़ गई, इसको लिख सकता हूं टू पे power seven is equal to two पे पावर एन माइनस वन। रुको रुको, ए, अरे यार यहाँ पे फॉर्मूला ही मिस्टेक लिख दिया हूं ना। T N is equal to होता है ए आर पे पावर एन माइनस वन, ये पावर में होता है, ये होता है फॉर्मूला ना। मैं भी बोलूं कि क्या हम मिस्टेक कर रहा हूं, देखो रुको रुको रुको, ये पूरा ही गड़बड़ हो गया। चलो देखो ध्यान से, यहाँ पे लिख लिख रहा हूँ, देखो ध्यान से, यहाँ पे टी एन जो होता है ए आर पे पावर एन माइनस वन ये होता है। तो टी एन फाइनल टर्म कहाँ तक गया है last, 512 is equal to A common, A कितना है फर्स्ट टर्म फोर है, कॉमन रेशियो क्या चल रहा है, कॉमन रेशियो दो दो का मल्टीप्लाई यानी टू फोर इंटू टू पे पावर क्या होगा एन माइनस वन, एन कितना है यही तो निकालना है माइनस वन, चार से काटोगे इसको तो कितना हो जाएगा 128 is equal to two पे पावर n minus one, two पे power seven is equal to two पे पावर n माइनस वन। अब देखो ध्यान से, बेस सेम है, बेस सेम है तो पावर इक्वेट हो जाएगा, हाँ, तो यानी seven is equal to n minus one, ये एन वन उधर इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, यानी सात प्लस आठ इज इक्वल टू एन, यानी एन की वैल्यू एट आ जाएगा। कौन सा answer? Option number D correct answer हो जाएगा। आसानी से हमने कर लिया, फॉर्मूला यही था जिसको आप अप्लाई किए हैं, और ये चीजें आपको फिंगर टिप्स पे इतना जो मैंने लिखा हूं ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना जरूरी है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या दिया गया, ध्यान से समझना। How many numbers between 300, 300 और 1000 के बीच, 300 से ज़्यादा और 1000 से कम कितने ऐसे नंबर हैं आर डिविजिबल बाई सेवन, जो सात से डिवाइड होंगे। तो पहला बात देखो ध्यान से, सात से डिवाइड होने, अब कैसे सोचोगे इस तरह के क्वेश्चन को कैसे डील करते हो। देखो पहले मैं आपको बेसिक मेथड बताऊंगा, बेसिक मेथड, और उसके बाद इसका शॉर्ट अप्रोच बताऊंगा, शॉर्ट अप्रोच। तो पहले बेसिक मेथड आते हैं, बेसिक मेथड से कैसे करोगे। सबसे पहले 300 को 7 से डिवाइड करो, या सात चौ अट्ठाईस, सात पाँच पैंतीस, चलो 300 को 7 से डिवाइड करो, 7 का भाग 300 कर लो, तो सात चौ अट्ठाईस यानी कितना हो गया टू जीरो, सा, सात दूनी चौदह, कितना हो गया सिक्स बचा। तो देखो ध्यान से, 300 से आगे जाना है तो नंबर क्या होगा, सात माइनस छः, डिफरेंस कितने का आया, सात में से छः जाएगा वन, तो ये जो नंबर है 300 उसमें एक ऐड कर देना, तो 300 प्लस एक यानी 301, यानी पहला नंबर 301 से स्टार्ट होगा। कैसे सोचे, देखो 301 सात से डिवाइड हो रहा है, सात चौ अट्ठाईस, सात चौ अट्ठाईस, सात लिखे इक्कीस, तीन सौ एक। अब सात का मल्टीपल है तो नेक्स्ट सात ऐड करते जाओ, यानी नेक्स्ट नंबर क्या होगा 308, नेक्स्ट नंबर क्या होगा आठ में सात जोड़ दो तो 315। अब हमें लास्ट कहां तक जाना है ये कैसे डिसाइड होगा, 1000 पकड़ो, लास्ट है 1000 ना, 1000, 1000 से मैं पीछे जाना, पहले सात से इसको डिवाइड करो, सात सेवन वन जा सेवन यानी थ्री जीरो, सात चौ अट्ठाईस कितना हो गया इतना यानी टू जीरो, सात दूनी चौदह यानी ये। अब यहां पे रिमाइंडर कितना बचा छह। अब देखो यहां से तो आगे जाना था तो हमने इन दोनों का डिफरेंस ले लिया था, लेकिन यहां से हमें 1000 से बैक जाना है तो 1000 में जो ये रिमाइंडर है वो माइनस कर दो, 1000 में माइनस छह करोगे यानी कितना हो गया 994, तो ये कहां तक जाएगा अप टू 994 तक लास्ट। कैसे, देखो ध्यान से, सात से डिवाइड करके देखो, सात इकाई सात उनतीस, सात दूनी सात, सॉरी सात चौ अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, कट रहा है, सात से डिवाइड हो रहा है। अब ये क्या चल रहा है देखो ध्यान से, सात सात का गैप चल रहा है तो ap सीरीज है, ap सीरीज, ap सीरीज है। ap सीरीज में नंबर ऑफ टर्म निकालने के लिए फॉर्मूला बताया था, last minus first upon common difference plus one, N last कितना है देखो ध्यान से 994।
फर्स्ट कितना है 301 डिवाइडेड बाई कॉमन डिफरेंस सात सात का चल रहा है यानी प्लस वन, यानी लास्ट में हम जोड़ते हैं प्लस वन, ऐसे प्लस वन, ठीक है। अब देखो ध्यान से एन की वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो फोर में से वन जाएगा थ्री, नाइन में से जीरो जाएगा नाइन, और नौ में से छह जाएगा, फोर में से वन जाएगा थ्री, नौ में से जीरो जाएगा नाइन, नाइन में से तीन जाएगा यानी छः, अपॉन सेवन प्लस वन। देखो सात नवा तिरसठ, सात नवा तिरसठ, सात नवा तिरसठ, सात नवा तिरसठ, यानी एन की वैल्यू कितना नाइन्टी नाइन प्लस वन यानी हंड्रेड आ जाएगा। कौन सा आंसर होगा? आई होप ये समझ में आ गया होगा कॉन्सेप्ट कि किस तरह से हम अप्लाई करते हैं जो मैंने आपको डिस्कस किया। अब आते हैं स्मार्ट अप्रोच, जो एग्जाम अप्रोच है, क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन है ना, एग्जाम अप्रोच अप्लाई करोगे। एग्जाम अप्रोच, एग्जाम अप्रोच कैसे अप्लाई करोगे? जो 300 है, 300 को 7 से डिवाइड करोगे और लिखोगे हमेशा कोसेंट, कोसेंट यानी कि भागफल लिखोगे, यानी कितनी बार में जाएगा। देखो ध्यान से, तो सात सात चौ अट्ठाईस बचा बीस, सात दूनी चौदह, बयालीस, यानी बयालीस हो गया। अब नेक्स्ट क्या करोगे, एक हजार है, एक हजार को सात से डिवाइड करोगे, देखो ध्यान से, सेवन वन जा सेवन, तीस बचा सात चौ अट्ठाईस, बीस बचा सात दूनी चौदह। सिर्फ हम कोसेंट लिख रहे हैं। अब हमें नंबर ऑफ टर्म निकालना है, इसमें से इसको माइनस कर दो, एक सौ बयालीस माइनस बयालीस यानी कितना हो गया हंड्रेड, आपका राइट आंसर। अब बताओ ये आसान है कि नहीं है आसान? तो हम एग्जाम अप्रोच ये है, क्योंकि एपीजीपी सीरीज पढ़ रहे हैं इसलिए हमने एपीजीपी सीरीज का मेथड से भी बता दिया, बट कॉन्सेप्चुअली आप स्ट्रॉन्ग मैंने दोनों साइड से कर दिया कि इस तरह से कैसे सोल्व करोगे एग्जाम अप्रोच और इस तरह से कैसे सोल्व करोगे। चलिए move to the next, find the average of arithmetic mean, find the average of arithmetic parallel series whose first term is इतना एंड लास्ट टर्म इज इतना। ध्यान से देखो, एक कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूं, कॉन्सेप्ट जो हम एवरेज टॉपिक में पढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट यहां पे जनरेट कर देता हूं। कॉन्सेप्ट कभी भी कभी भी ap सीरीज रहे, ap मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन रहे, कभी भी ap सीरीज रहे और हमें ये कहा जाए, हमें कहा जाए कि एवरेज बताओ, एवरेज क्या होगा, यानी औसत क्या होगा, औसत क्या होगा, तो औसत एवरेज क्या होता है, first, first plus last by two. याद रख लेना, ये चीजें बहुत ज्यादा काम आती है, कई बार हम एवरेज टॉपिक में इसका हम यूज करेंगे।
अगर ap सीरीज है तो उसका average first plus last by two, यानी first term plus last term by two. जैसे देखो फर्स्ट टर्म गिवन है, फर्स्ट टर्म गिवन है कितना 45, लास्ट टर्म गिवन है कितना 57, और हमें ap सीरीज की बात बोली गई है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की बात बोली गई है, अर्थमेटिक सीरीज की बात बोली गई है, तो एवरेज निकालोगे, एवरेज क्या होगा फर्स्ट प्लस लास्ट, यानी 45 प्लस 57 बाई टू, ठीक है। चलो तो कितना हो गया, देखो ध्यान से ऐड करोगे तो 50 40 90, 90 प्लस 12 यानी 102 बाई टू, यानी कितना हो जाएगा 51, आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखो कौन सा आंसर है 51। देखो आसानी से हम कर लिए। जब भी ap सीरीज की बात की जाए एवरेज निकालना है first plus last by two. चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो ध्यान से, डरने की जरूरत नहीं है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको अगर बुक में मुझे नहीं पता किस तरह से सॉल्यूशन दिया गया, हम इसको सबसे बेस्ट अप्रोच के थ्रू सॉल्व करेंगे। बेसिक से सॉल्व करोगे अपना टाइम किल होगा, आंसर तक पहुंचोगे, अपना टाइम बर्बाद करोगे, क्योंकि आप competitive exam की प्रिपरेशन करो तो आपको स्मार्ट अप्रोच आना चाहिए। स्मार्ट अप्रोच क्या है वो मैं सिखाता हूं इस क्वेश्चन के लिए, ध्यान से देखना। हम इस क्वेश्चन को डील करेंगे स्मार्ट अप्रोच से। देखो क्या दिया गया है क्वेश्चन, पहले पढ़ तो लो। देखो ध्यान से क्या दिया गया है, A B C D, A B C D are in geometric progression, यानी ए बी सी डी क्या होना चाहिए, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होना चाहिए, यानी ए बी सी डी क्या होना चाहिए, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होना चाहिए। GP सीरीज की बात बोली गई है, कोई दिक्कत नहीं है। देन द एक्सप्रेशन, हमें निकालना क्या है, बी माइनस सी का whole square plus C minus A का whole square plus D minus B का whole square is equal to, चार ऑप्शन दिए गए हैं। देखो ध्यान से, ए बी सी डी क्या होना चाहिए, ए बी सी और डी क्या होना चाहिए, GP सीरीज होना चाहिए। तो एक तो तरीका क्या है, बहुत बेसिक लोग क्या करते हैं, फर्स्ट टर्म ए उसको ए मान लेंगे, सेकंड देखो ध्यान से ए बी सी डी है ना, तो फर्स्ट टर्म इसको ए मानेंगे, इसको मानेंगे ए आर, इसको मानेंगे ए आर स्क्वायर और इसको मानेंगे ए आर क्यूब, इस तरह से जो मानते हैं। लेकिन हम ये सारी चीजें मानेंगे, हमें GP सीरीज है ना, तो हम वन टू थ्री फोर ऐसी सीरीज मान लो जो GP सीरीज हो। जैसे देखो कैसे मानेंगे, लेट ए बी सी डी मानना है ना, A B C D GP ही सीरीज बनाना है। ए को अगर मैं वन मानूं तो इस बी को टू, तो देखो वन का डबल टू, तो सी कितना होना चाहिए, दो का डबल चार और चार का डबल आठ। हमने इस तरह से मान लिया वन टू फोर एट। देखो हर एक में दो का मल्टीप्लाई, हर एक में दो का मल्टीप्लाई, हर एक में दो का मल्टीप्लाई, GP सीरीज बन गया। यानी हमने ये मान लिया कि ए जो है वन है, बी जो है टू, सी जो है फोर और डी जो है आठ। छोटा नंबर सबसे मान लिए GP सीरीज का वन, तो इसका डबल होना चाहिए, इसका डबल, इसका डबल, ये हो गया हमारे पास। अब आते हैं अब आते हैं, ध्यान से देखो, अब हमें b माइनस सी का स्क्वायर निकालना है, b minus c, two minus one, one का स्क्वायर यानी वन, देखो यहाँ पे रख देता हूं। C minus A, C minus A चार माइनस वन यानी तीन, तीन का स्क्वायर नाइन, ये रहा। D minus B, D minus B आठ माइनस टू छः, छः का स्क्वायर छत्तीस, देखो ये छत्तीस हो गया, ये नाइन हो गया और ये, अब ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, छत्तीस और नौ, नौ छः पंद्रह, पैंतालीस और एक, नौ छः पंद्रह, पैंतालीस और एक छियालीस हो जाएगा। देखो पहले B minus C, B minus C, C minus A, रुको B माइनस सी, बी, अच्छा यहाँ पे मिस्टेक है ना, हम्म, यहाँ पे मिस्टेक कर दिया हूं, रुक जाओ। देखो B minus C, B minus C, चार माइनस दो, इन दोनों के बीच में डिफरेंस चार माइनस दो, दो का स्क्वायर या माइनस दो का स्क्वायर चार ही होगा, प्लस सी माइनस ए, चार माइनस एक यानी तीन, तीन का स्क्वायर नाइन, प्लस आगे डी माइनस बी है तो आठ माइनस दो छः, छः का स्क्वायर छत्तीस। अब देखो ध्यान से, छत्तीस और नौ पैंतालीस, पैंतालीस और चार उनचास, यानी उनचास आ गया हमारे पास आंसर। अब चेक कर लो आंसर ऑप्शन में उनचास किसके आ रहा है, A minus D, A minus D one minus eight यानी माइनस सेवन, माइनस सेवन का स्क्वायर भी क्या होता है, उनचास ही होता है, यानी फोर्टी नाइन, यही तो आ रहा है। आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, फिर भी चेक कर लो। B minus C, B minus C minus दो माइनस चार यानी माइनस टू, माइनस टू का स्क्वायर कितना होगा, यहाँ पे चार आ रहा है, चार तो हो ही नहीं सकता। आगे A plus D, A plus D, A है वन, डी है आठ, आठ प्लस एक नौ, नौ का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर एट्टी वन हो जाएगा, ये भी नहीं होगा। वैसे हमारा आंसर आ चुका है। B plus C, B plus C यानी चार प्लस दो छः, छः का स्क्वायर यानी थर्टी सिक्स। क्या मैच कोई कर रहा है? एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है। तो देखो सबसे बेस्ट अप्रोच बताया हूं। बुक का भी सॉल्यूशन मुझे नहीं पता किस तरह से बुक में आप चेक कर सकते हो, बुक अगर आपके पास होगी सॉल्यूशन देख लेना, बेसिक मेथड से बताया गया होगा। मैंने आपको यहाँ पे एग्जाम अप्रोच सिखाया हूं कि एग्जाम में आप कैसे करोगे क्वेश्चन को, और यही चीज सीखने के लिए आप वीडियो सॉल्यूशन तो बनाई जा रही है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो how many number are there from 17 to इतना which are divisible by both five and three. By जो फाइव और थ्री से डिवाइड होगा यानी वो इसके एलसीएम यानी पंद्रह से डिवाइड होगा, यानी पहला नंबर पंद्रह का टेबल पंद्रह तो सत्रह में नहीं गया यानी तीस आएगा, पंद्रह दूनी तीस, तीस के बाद पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह पंद्रह ऐड कर पंद्रह चौके साठ, एंड सो ऑन कहाँ तक जाएगा, हमें चार सौ संतावन तक ले जाना है ना, तो पंद्रह का भाग करना पड़ेगा।
पंद्रह का भाग कर लो फिफ्टीन में, क्योंकि बोथ पाँच और तीन से डिवाइड होना चाहिए, तो पंद्रह का भाग चार सौ संतावन में पंद्रह तिया पैंतालीस, कितना बचा सात। इससे इससे कम पहुँचना है, यानी सात एक्स्ट्रा है, सात माइनस कर लो, सात माइनस कर लोगे यानी चार सौ पचास। ये कैसे सोचे, देखो ध्यान से, चार सौ पचास, चार सौ संतावन को पंद्रह से भाग करोगे, पंद्रह तिया पैंतालीस यानी कैंसिल हो गया, सात जो है रिमाइंडर बच गया, तो इस रिमाइंडर को चार सौ संतावन में से इस सात को माइनस करोगे तो कितना हो गया चार सौ पचास, जो पंद्रह से डिवाइड होगा। अब देखो ध्यान से, हर एक केस में पंद्रह एट का एडिशन चल रहा है क्योंकि पंद्रह का मल्टीपल है, तो GP कौन सी सीरीज है, कौन सी सीरीज है, ap सीरीज है। ap सीरीज में नंबर ऑफ टर्म निकालने के लिए लास्ट माइनस फर्स्ट अपॉन, क्योंकि ये ap सीरीज हो गई अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, तो last minus first upon common difference plus one. Last कितना है हमारे पास 450 माइनस फर्स्ट कितना है हमारे पास 30 अपॉन कॉमन डिफरेंस डी कितने का चल रहा है 15 15 का, यानी 15 प्लस वन, यानी एन की वैल्यू कितनी आ गई 450 माइनस बीस यानी 420, 450 माइनस तीस यानी 420 अपॉन 15 प्लस वन। देखो पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, यानी एन की वैल्यू अट्ठाईस प्लस वन यानी ट्वेंटी नाइन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा, ये आपका आंसर हो गया। तो ये तरीका है, हम ये जो है मेथड, ये बेसिक मेथड है। देखो ध्यान से, ये जो मेथड है ये बेसिक मेथड है, बेसिक मेथड है। अब मैं आपको स्मार्ट अप्रोच सिखा रहा हूं, स्मार्ट अप्रोच, ध्यान से देखो, smart approach, smart approach, smart approach यानी जो नंबर पांच और तीन से डिवाइड होगा, पांच एंड तीन से, वो पंद्रह से भी डिवाइड होगा। यानी सबसे पहले सत्रह को पंद्रह से डिवाइड करो और लिखोगे हमेशा कोसेंट, कोसेंट लिखोगे तो पंद्रह इकाई पंद्रह वन टाइम्स में जाएगा। उसी तरह से नेक्स्ट चार सौ संतावन को पंद्रह से डिवाइड करो तो देखो ध्यान से पंद्रह पंद्रह देखो पंद्रह तिया पैंतालीस नहीं जाएगा जीरो, यानी तीस सिर्फ हम कोसेंट लिखने जा रहे हैं, यानी पंद्रह इंटू तीस कितना होता है चार सौ पचास। अब क्या करते हैं, इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, यानी थर्टी माइनस वन यानी कितना हो गया फाइनली, हाउ मेनी नंबर कहा जाए तो ट्वेंटी नाइन। कौन सा आंसर देखो, तो ये है हमारा स्मार्ट अप्रोच, ये है बेसिक अप्रोच, बोथ आर दोनों स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हम एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच यानी एग्जाम के जब क्वेश्चन करते हैं, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, बैंक हो, तब हम स्मार्ट अप्रोच अप्लाई करते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से, what is the sum of all three digits, all three digits.
Which are divisible by fifteen, यानी जो पंद्रह से डिवाइड हो, ऑल थ्री डिजिट का सम चाहिए, और उसका क्या चाहिए? सम। अच्छा क्वेश्चन, बट हमें डरने की जरूरत नहीं है। यानी पंद्रह से डिवाइड होने वाला नंबर और तीन डिजिट का नंबर होना चाहिए। तो सबसे पहले देखो ध्यान से, कैसे सोचोगे पहला नंबर क्या आंसर होगा? देखो पंद्रह छाके नब्बे, पंद्रह साते एक सौ पांच, पंद्रह साते एक सौ पांच, यानी देखो ध्यान से खुद सोचो, starting three digit number start कहां से होता है? थ्री डिजिट नंबर स्टार्ट होता है, अगर मैं यहां पे लिखना चाहूं, चलो यहीं पे लिख देता हूं, थ्री डिजिट नंबर सबसे छोटा से छोटा, ये क्या लिख रहा हूं, थ्री डिजिट नंबर बताओ, सबसे छोटा से छोटा स्मॉल नंबर क्या होता है? हंड्रेड, और जाता कहां तक है? ट्रिपल नाइन तक, यानी हंड्रेड से ट्रिपल नाइन तक जितने भी नंबर होंगे, और वो भी क्या पंद्रह का मल्टीपल होना चाहिए। तो ध्यान से देखो, पहला पंद्रह सात एक सौ सौ तो होने का, पंद्रह सात एक सौ पांच, यानी पहला नंबर जो होगा एक सौ पांच, उसके बाद पंद्रह ऐड करते जाओ, पंद्रह का मल्टीपल है एक सौ पांच में पंद्रह ऐड करोगे एक सौ बीस, पंद्रह आठ एक सौ बीस, पंद्रह नामा एक सौ पैंतीस एंड सो ऑन। कहां तक लास्ट कहां तक जाएगा? लास्ट लास्ट जाने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें ट्रिपल नाइन है ना, ट्रिपल नाइन में पंद्रह का भाग करोगे तो पंद्रह छाके नब्बे कैंसिल, नाइन नाइन आया, फिर पंद्रह छाके नब्बे, जो रिमाइंडर आएगा नाइन, ट्रिपल नाइन से इधर जाना है ना, बैक जाना है, तो इसमें नाइन माइनस कर दो, माइनस करोगे ट्रिपल नाइन में नाइन माइनस करोगे यानी नौ सौ नब्बे होगा। ये हमें पता चल गया। और इन सभी का हमें क्या चाहिए? सम चाहिए। इन सभी का हमें क्या चाहिए? सम चाहिए ना, यानी प्लस चाहिए। सो ऑन हम ऐड करें। अब देखो हर एक में गैप कितने का चल रहा है? पंद्रह का, क्योंकि पंद्रह का मल्टीपल है। ap सीरीज हो गया, ap सीरीज हो गया, ap सीरीज हो गया, तो इसको सम कर, सम का फॉर्मूला क्या होता है? फर्स्ट और लास्ट टर्म पता है ना, तो सम का formula S N N by two into A plus L, इस फॉर्मूले से हम अप्लाई करेंगे, क्वेश्चन को बनाएंगे। यहाँ पे आते हैं, अब यहाँ पे बनाते हैं, ध्यान से देखो। देखो सम का फॉर्मूला एस एन, आ जाओ, सम एन बाई टू, अच्छा number N by two number of term तो निकालना बाकी ही है ना। नंबर ऑफ टर्म कैसे निकालते हो? देखो ap सीरीज में नंबर ऑफ टर्म कैसे निकालते हो? Last minus first upon common difference plus one. N last कितना है क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग? नौ सौ नब्बे माइनस फर्स्ट है कितना एक सौ पांच अपॉन कॉमन डिफरेंस कितने का चल रहा है हर एक में डिफरेंस पंद्रह पंद्रह का, यानी फिफ्टीन प्लस वन। ऐड करोगे एन इज इक्वल टू कितना हो गया, जीरो में से पांच जाएगा, दस में से पांच जाएगा पांच, ये बचा आठ, और ये बचा नौ में से एक जाएगा आठ, यही होगा ना, प्लस वन, यानी एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी? देखो ध्यान से, पंद्रह से पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पांचे पचहत्तर, पंद्रह पांचे पचहत्तर, एक पंद्रह नावा एक सौ पैंतीस प्लस वन, यानी ये फिफ्टी नाइन टाइम्स में कैंसिल हो गया, प्लस वन यानी सिक्सटी, एन की वैल्यू आ गई तो सम निकल जाएगा। सम क्या होता है, एन बाई टू यानी sixty by two into A plus L, A कितना है फर्स्ट टर्म यानी एक सौ पाँच, एल लास्ट टर्म यानी नौ सौ नब्बे। चलो ऐड करो, यहाँ पे हो गया थर्टी इंटू, इसको ऐड करोगे पाँच नौ नौ एक दस, मल्टीप्लाई करोगे हमारा आ जाएगा आंसर। जैसे देखो जीरो तो रहेगा ही रहेगा, पाँच से तीन में तीन का मल्टीप्लाई इसमें कर दो, तीन पाँच पंद्रह, नतली सत्ताईस और एक अट्ठाईस, कितना आ गया, थ्री आ गया, three two eight five zero, three two eight five zero कौन सा आंसर है देखो। इस तरह से हमारा सेकेंड पार्ट यहाँ पे रहा और हम क्वेश्चन को बना लिए आसानी से। चलिए move to the next question. Next question देखो ध्यान से क्या दिया गया हमारे पास क्वेश्चन में, the tenth term of the sequence, tenth term बताना है, two five eight eleven so on tenth term बताना है। तो टेंथ टर्म कैसे बताओगे, याद करो ये ap सीरीज चल रहा है, प्लस थ्री का एडिशन चल रहा है, यानी ap सीरीज चल रहा है। तो टेंथ टर्म क्या होता है, ए टेन बताना है, यानी ए प्लस क्या लिखते हो, एन माइनस वन, यानी ए प्लस नाइन डी लिखना सिखा चुका हूं, जाकर के देख लेना थ्योरी वाला पार्ट। ए टेन है तो एक कम लिखते हैं, और ये बताना है हमें, तो बताओ ए कितना है, फर्स्ट टर्म होता है यानी two plus nine into D, D कितना है, हर एक में एडिशन कितने का चल रहा है, तीन का, यानी कॉमन डिफरेंस तीन का है, यानी सत्ताईस प्लस दो यानी ट्वेंटी नाइन आ गया हमारा आंसर। कौन सा आंसर देखो आसानी से ये सारे क्वेश्चन तो रेलवे एग्जाम के पूछे गए हैं क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्या दिया गया हमारे पास क्वेश्चन में, ध्यान से देखोगे, find the ninth term of the arithmetic progression whose first term is इतना एंड कॉमन डिफरेंस इतना। फर्स्ट टर्म यानी ए दिया गया है पांच, कॉमन डिफरेंस डी दिया गया है चार, राइट, यही दिया गया है। हमें बताना क्या है, हमें बताना है नाइन्थ टर्म यानी ए नाइन बताना है। तो ये क्या लिखोगे, ए प्लस एक कम इसके लिखोगे एट डी। चलो यही बताना है, ए है हमारे पास पांच प्लस एट, कॉमन डिफरेंस चार है, क्योंकि ap सीरीज चल रही है ना अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का। तो ध्यान से देखो आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और पांच सैंतीस हो जाएगा। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर ये। फिर से एक बार चेक कर लो, फर्स्ट टर्म है फाइव और लास्ट टर्म है फोर, तो नाइन्थ टर्म निकालना है तो ए प्लस एट डी, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और पांच सैंतीस हो जाएगा, तो ये आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ध्यान से, question number eighteen, tenth term of the arithmetic progression, tenth term बताना है, यानी दो सात, बारह and so on tenth term बताना है। फ़र्स्ट टर्म क्या है? ए, ये ए कितने का एडिशन चल रहा है? प्लस फाइव, प्लस फाइव का, यानी कॉमन डिफरेंस डी कितना हो गया? पाँच। हमें क्या बताना है? हमें जो बताना है टेंथ टर्म ए टेन बताना है, यानी क्या लिखोगे? A plus nine D, AP में ही लिखते हो। ए ए कितना है? Two plus nine into D, D कितना है? पाँच, यानी नौ पाँच पैंतालीस और प्लस दो यानी सैंतालीस, फोर्टी सेवन आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखो कौन सा आंसर है, फोर्टी सेवन कौन सा आंसर है? देखो ऑप्शन बी। चलिए move to the next question. Sum of all even integer from two to इतना, दो से स्टार्ट करना है यानी दो, उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा? चार, छह, आठ और इवन नंबर यानी सम संख्या, तो दो सौ इक्यासी तो ऑड है, इससे एक पहले यानी दो सौ अस्सी होगा सम संख्या, और इसका सम बताना है, सम ऐड करना है। तो ध्यान से देखोगे, एक चीज टर्म समझोगे तो क्वेश्चन आसान है। कैसे? पहले देखो ध्यान से, सम का फॉर्मूला क्या होगा? एस एन, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करोगे? N by two into A plus L. क्यों? क्योंकि ए, ए ये है, लास्ट टर्म भी पता है, कॉमन डिफरेंस कितने का चल रहा है? प्लस टू का, ap सीरीज है। तो ध्यान से देखो, पहले नंबर ऑफ टर्म निकाल लो, नंबर ऑफ टर्म निकालते हैं, यहाँ पे निकाल लेता हूँ, चलो यहीं पे निकाल लो ना। नंबर ऑफ टर्म क्या होता है? लास्ट माइनस फर्स्ट, लास्ट कितना है? 280 माइनस फर्स्ट कितना है? टू, फर्स्ट नंबर यही तो है टू, अपॉन कॉमन डिफरेंस कितने का चल रहा है? डिफरेंस दो दो का, यानी दो टू प्लस वन, यानी देखो एन की वैल्यू कितनी हो गई? 280 माइनस टू, यानी कितना हो गया? 280 माइनस टू यानी कितना हो गया? 278 और बाई टू प्लस वन, यानी एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन, दो तीन छः, दो नौ अठारह प्लस वन, यानी एन की वैल्यू आ गई 140। एन आ गया हमारे पास 140। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे लिखते हैं, कलर कर लेता हूं चेंज, एन बाई टू यानी 140 by two into A plus L, A कितना है? First term two, last term कितना है? 280। अब ये देखो ध्यान से, ये कैंसिल हो गया यानी 70 हो गया, इंटू 280 प्लस टू, two eighty two, multiply करोगे जीरो सात दूनी चौदह, लास्ट में फोर जीरो आना चाहिए, फोर जीरो एक ही ऑप्शन में है, आंसर आ गया। मल्टीप्लाई भी करना चाहो तो देखो ध्यान से, जीरो सात दूनी चौदह, आठ सात छप्पन एक संतावन, सात दूनी चौदह, चौदह और पांच उन्नीस, आपका राइट आंसर हो जाएगा। मल्टीप्लाई भी करना है तो कर लोगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी, कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी है तो। चलिए move to the next question. Next question में देखो ध्यान से, हमें एवरेज बताना है, find the average of arithmetic progression whose first term is इतना एंड लास्ट टर्म इज इतना। बताओ अगर अर्थमेटिक ap सीरीज है, ap सीरीज है, तो अगर हमें एवरेज बताना है, एवरेज, तो वो क्या होता है? First term plus last term by two, यानी thirty three plus forty five by two. Special मैंने बताया था ना, एवरेज में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए ध्यान से देखो, तो चालीस बीस, चालीस तीस सत्तर, सत्तर और आठ, सेवेंटी एट बाई टू यानी कितना हो गया? थर्टी नाइन।
आपका आंसर हो जाएगा एवरेज। जब भी ap सीरीज रहे, ap सीरीज रहे तो एवरेज क्या होता है? एवरेज होता है first plus last, first term plus last term divided by two, ये याद रख लेना। First term plus last term divided by two, यानी कितना हो गया 39। चलो next, what will be the twentieth term of the given equation, यानी देखो ध्यान से minus forty five, minus forty seven, minus forty four, और क्या बताना है, ट्वेंटी टर्म बताना है, ट्वेंटी टर्म बताना है, क्या होगा हमें बताना है ट्वेंटी, यानी ए ट्वेंटी बताना है। ए ट्वेंटी क्या होगा, A plus nineteen D, first term A कितना होता है, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है कितना माइनस पचास, देखो ध्यान से फर्स्ट टर्म है कितना माइनस पचास plus nineteen into common difference, difference कितने का चल रहा है, यहां से इसमें यहां पहुंचना है प्लस थ्री ऐड करोगे, यहां से यहां पहुंचना है प्लस थ्री ऐड करोगे, यानी इंटू थ्री। आगे बढ़ो तो माइनस पचास प्लस उन्नीस तिया संतावन, यानी कितना हो गया रिजल्ट सात आएगा आपका answer A twenty, option number D correct answer हो जाएगा। आई होप ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो question number twenty two, which of the following series is not in the geometric progression? GP series, GP series, GP series में क्या होता है, मल्टीप्लाई सेम रहता है। देखो अब यहां पे सोचने वाली बात कुछ है नहीं, नॉट करा है पांच इंटू थ्री, पंद्रह इंटू थ्री, ये GP सीरीज चल रहा है, लेकिन हमें कहा गया है नॉट, तो ये गलत हो जाएगा। बारह इंटू टू, लेकिन चौबीस इंटू टू नहीं हो रहा है ना, तो ध्यान से बारह इंटू टू तो हो रहा है लेकिन चौबीस इंटू टू नहीं है, यानी यही आंसर हो जाएगा। बाकी देखो तीन पांच पंद्रह, पंद्रह पांच पचहत्तर, पांच का मल्टीप्लाई चल रहा है, ठीक है, GP सीरीज है, ये भी नहीं होगा। चार का देखो ध्यान से चार आठ में दो का मल्टीप्लाई, यहां से यहां भी दो का मल्टीप्लाई, सेम मल्टीप्लाई होना चाहिए, GP सीरीज तो है। यही एक क्या था, not GP series, not GP series, right. क्यों? क्योंकि हर एक में मल्टीप्लाई सेम नहीं चल रहा था, तो आसानी से हमने कर लिए। चलिए next, find the sum of first ten, find the sum of first ten term of the series starting from three and ending with one twenty one. Starting यानी ए फर्स्ट टर्म कितना है थ्री, एंडिंग यानी लास्ट, लास्ट कितना है वन ट्वेंटी वन, राइट। और number of term, number of term कितना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दस, तो हमें क्या बताना है सम। सम का फॉर्मूला ap सीरीज है ना, find the sum of first, ठीक है, फर्स्ट टर्म और last term, first ten term. Actual में यहाँ पे ना थोड़ा सा तीन से शुरू होने वाली और 121 पे समाप्त होने वाली पहले 10 पदों का योग बताना है। तीन से शुरू होने वाली यानी तीन, छः, नौ, इस तरह से 121 पे एंड होना चाहिए। ap सीरीज हो जाएगा। Sum of first ten term series starting from three, right, and ending with इतना। सम का फॉर्मूला आप जानते हो, n by two into first और लास्ट टर्म पता हो तो ए प्लस एल यही लगाते हो। तो ध्यान से देखो एन, एन कितना है हमारे पास दस, ten by two into A first term three, last term एक सौ इक्कीस आ जाओ, यानी ये कितना हो गया फाइव, फाइव इंटू एक सौ इक्कीस इंटू तीन, एक सौ इक्कीस प्लस तीन यानी एक सौ चौबीस, मल्टीप्लाई कर दोगे तो ध्यान पाँचों के बीस, बारह पाँच साठ और दो बासठ, यानी छः सौ बीस आ गया। आ गया हमारा आंसर, देख लो, देख लो। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर ये हो गया ट्वेंटी फोर पे आ जाओ। Which of the following series is not arithmetic series? Arithmetic series कौन सा नहीं है? देखो ध्यान से, मेरे को देख के पता चल रहा है ये नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई चल रहा है दो का दो का। ये एक्चुअल में ap सीरीज नहीं बल्कि gp सीरीज है, gp सीरीज है ना, तो हमें यही तो कहा गया है। तो not AP, not AP series, not AP. देखो बाकी इसमें देखो तीन में चार जोड़ोगे, सात में चार जोड़ोगे, ap सीरीज है। हमें चाहिए था नॉट ap सीरीज। दो में दो जोड़ोगे तो चार, चार में दो जोड़ोगे तो चार, छह, तो ये ap सीरीज है। चार में छह जोड़ोगे, इसमें छह जोड़ोगे, ap सीरीज चल रहा है। तो gp सीरीज एक ही था, not AP series. Next twenty five देखो ध्यान से, the ratio of seventh, the ratio of seventh to the third term of an AP is इतना। बताओ A seven upon A three दिया गया है, कितना दिया गया है ट्वेल्व बाई फाइव, कोई दिक्कत नहीं है। आगे हमें बताना क्या है, ratio of A thirteen to, देखो ध्यान से A thirteen by A fourteen बताना है क्या होगा। देखो ध्यान से याद करो ap सीरीज में लिखते क्या हो, ए सेवन कहा गया है, ए सेवन का मतलब A plus N minus one यानी सात से एक कम यानी सिक्स डी अपॉन नीचे क्या लिखोगे, नीचे लिखोगे ए प्लस थर्ड है तो क्या लिखोगे एन माइनस वन करते हो तो थ्री माइनस वन यानी टू डी एक कम, और उसका रेशियो दिया गया है कितना twelve by five. Cross multiply कर लें, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो five into A five A plus five into six यानी थर्टी डी इक्वल टू, यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करो बारह इंटू ए यानी ट्वेल्व ए प्लस बारह इंटू टू यानी ट्वेंटी फोर डी। अब देखो ध्यान से, इस ए को इधर ले जाऊं तो सेवन ए हो गया, इसको इधर लेके आऊं तो सिक्स डी हो गया, यानी ए बाई डी कितना हो गया, A by D seven by six, रुको सिक्स बाई सेवन होगा ना।
सिक्स बाई सेवन, तभी तो seven A equal to six D होगा, A is equal to six by seven, यानी ए की वैल्यू सिक्स, डी की वैल्यू सेवन। अब ए थर्टीन अपॉन, देखो ध्यान से हमें निकालना है A thirteen upon A fourteen, A thirteen यानी ए प्लस थर्टीन से एक कम यानी twelve D upon A fourteen यानी ए प्लस फोर्टीन से एक कम यानी थर्टीन डी, ये निकालना है। ए की वैल्यू भी पता है, डी की वैल्यू पता है। ए की वैल्यू क्या है, six plus twelve into seven upon D की ए की वैल्यू सिक्स, डी की वैल्यू सेवन, यानी six plus thirteen into seven. अब कितना हो जाएगा, बारह सते चौरासी छः नब्बे अपॉन नीचे आ जाओ, तेरह सते इक्यानवे, इक्यानवे छोड़ छः संतानवे, यानी नाइन्टी बाई नाइन्टी सेवन आपका राइट आंसर हो जाएगा। Ninety is to ninety seven. Option कौन सा देखो है हमारे पास, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर। इस तरह से हमने क्या किया, फर्स्ट 25 क्वेश्चन जो थे वो हमारा ap and gp टॉपिक का Quantitative Aptitude book का हमने फिनिश कर लिया। जो बचे हुए क्वेश्चन हैं, जितने भी क्वेश्चन अब बच जाएँगे इसके बाद, जो बुक में जितने भी अब क्वेश्चन रह गए हैं वो नेक्स्ट क्लास में हम लोगों ने पूरी तरह से फिनिश कर देंगे। तो इस तरह से आपका ये भी टॉपिक एंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्लास में आपका ap and gp टॉपिक भी पूरी तरह से, arithmetic progression, geometric progression topic भी पूरी तरह से फिनिश हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye bye.